Hello student, welcome back to my channel से गीता। तो आज का जो टॉपिक है आपका के लक्ष्मण गौड़ है, जो आपके समकालीन छापाकार हैं और ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपके जितने भी आर्टिस्ट हैं सभी हैं, तो आपको धीरे धीरे करके जितने भी आर्टिस्ट हैं सब आपके कंप्लीट करवा दिए जाएंगे। तो ये आपको बता देते हैं, डेली आपकी आर्टिस्ट की जो क्लास होती है सात बजे क्लास होती है। और यहाँ पर आज चलिए तो देखते हैं के लक्ष्मण गौड़। इससे पहले हमने आपका लक्ष्मण पे पढ़ाया है, उसको आप लोग देखिएगा। इसके बाद आर के लक्ष्मण भी आपको पढ़ा देंगे, तो आपके ये तीनों हो जाएंगे। तो फिर यहाँ पर इसको देख रहे हैं कि ताकि आपको तीनों में कंफ्यूज ना हो। बहुत सारे स्टूडेंट को कंफ्यूज हो जाता है के लक्ष्मण गौड़ या आर के लक्ष्मण या लक्ष्मण पै, तो इनमें कंफ्यूजन हो जाता है। तो ताकि तीनों का साथ में करवा दिया करवा दे रही हूँ कि ताकि आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो। तो यहाँ पर देखते हैं, बहुत ही छोटी सी क्लास है तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगी आपका। तो चलिए फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। आपका लक्ष्मण जो है के लक्ष्मण गौड़, तो के लक्ष्मण गौड़ है यहाँ पे। पहले तो इनको बता देती हैं के लक्ष्मण गौड़ जो है यहाँ पे, एक तो इनका पूरा नाम याद रखना है, यहाँ पे कलाल लक्ष्मण गौड़ है, ये चीज़ आपको याद रखना है। ये जो आप इनकी पिक्चर्स देख रहे हैं यही वाली पिक्चर है। बाकी इनके बारे में बता देते हैं कि ये ज़्यादातर पिक्चर कैसे बनाते थे, मतलब आम इंसान पे बनाते थे, क्योंकि इनका ज़्यादातर जो बचपन जो बीता है के लक्ष्मण गौड़ का, ये जो है के लक्ष्मण गौड़ का ज़्यादातर इनका बचपन बीता है कैसे, मतलब गांव में बीता है, यानी कि आंध्र प्रदेश के जो है यहाँ पे गांव में बीता है, तो उनका उनका प्रभाव इन पर पड़ा है और इसीलिए इस टाइप के यहाँ पर पिक्चर्स ये बनाते थे। और बाकी इन्होंने देवी देवताओं के भी बहुत सारे पिक्चर्स बनाने हैं। बाकी ये जो जाने जाते हैं वो छापाकार के रूप में जाने जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर वो जाने जाते हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चित्रकार के रूप में भी जाने जाते हैं। इवन ये है ड्राफ्ट्समैन यानी कि रेखांकन के लिए भी जाने जाते हैं। यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा इनकी जो प्रसिद्ध पिक्चर है आप लोग ये देख सकते हैं। यहाँ पर आप लोग ये वाली जो पिक्चर है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जो सबसे ज़्यादा फेमस वाली पिक्चर होती है उसको मैं सबसे ऊपर लगा लेती हूँ कि ताकि आपको हमेशा याद रहे कि हाँ कि ये वाली है। मैन वुमेन एंड ट्री, यहाँ पर है man and women and tree. यहाँ पर ट्री आपको दिख रहा होगा, ये बड़ा सा ट्री दिख रहा है, या फिर कह सकते हैं हिंदी में आदमी, औरत और पेड़, जो किस में बना है आपका एचिंग में बना है। किस में बना है? एचिंग में बना है, आपको याद रखना है। और यहाँ पर ये एक्वाटिंट में बना है। एक्वाटिंट मतलब आपको पता है ना कि रेजिन पाउडर का यूज़ करते हैं एक्वाटिंट में। कभी-कभी एग्जाम में आ जाता है, कभी-कभी पूछ लिया जाता है, तो आप लोग इसको याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाली पिक्चर है, जो आपकी ये जो पिक्चर है ये भी बता देते हैं ये कहाँ पर है, एन जी एम ए में है ये वाली पिक्चर है, इसको भी आप लोग याद रखना। बाकी अभी फिर से आपको बता दें कि जब यहाँ पर है, बाकी इनकी पिक्चर्स के बारे में और देखेंगे और भी जानेंगे इनके पिक्चर्स के बारे में। तो पहले हम इनके बारे में देखते हैं, यहाँ पे लक्ष्मण गौड़ हैं, यहाँ पर इनका बारे में देखते हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर के लक्ष्मण गौड़ हैं, इनका जो पूरा नाम है आपको याद रखना है कलाल लक्ष्मण गौड़ है, इनका पूरा नाम है। बाकी इनका जो जन्म हुआ है यहाँ पर 1940 में हुआ है और ये कहाँ के हैं, निजामपुर हैदराबाद, जो वर्तमान में कहाँ है, तेलंगाना। तो ये आपको याद रखना है। बाकी हम बात करते हैं यहाँ पर इनकी जो पुत्री है, कौन सी पुत्री, नंदिनी गौड़, जो एक क्या है, एक कलाकार है।
इनकी रंग योजना कैसी है, यानी कि ये कभी भी पिक्चर्स बनाते थे, जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा था, अभी आप लोगों को दिख रहा होगा ये कैसी है, मोनोक्रोम में है, यानी कि एक रंगी है। ज़्यादातर इनकी जो पिक्चर्स दिख जाएंगी यहाँ पर एक रंगी दिख जाएगी, यानी कि मोनोक्रोम में इन्होंने पिक्चर्स ज़्यादातर इन्होंने बनाया है। अब हम बात करते हैं इनको जो प्रसिद्धि है, इनको जो प्रसिद्धि है ये एक छापाकार के रूप में, इनकी जो प्रसिद्धि है किसमें जानी जाती है, छापाकार के रूप में जानी जाती है। इसके अलावा इन्होंने किसमें काम किया है, चित्रकार के रूप में भी इनको जाना जाता है, यहाँ पे छापाकार है और यहाँ पर ड्राफ्ट्समैन यानी कि रेखांकन भी इन्होंने काम किया है, पेन, स्याही, इंक जो है यहाँ पर इन्होंने इस पर वर्क किया है। किसने, के लक्ष्मा गौड़ ने। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इनका जो मतलब इनका जो टेक्निक है, इन्होंने जो काम किया है वो कैसे किया है। अब हम देखते हैं यहाँ पर इन्होंने नक्काशी, गौच, पेस्टल, मूर्तिकला और यहाँ पर ग्लास पेंटिंग सहित विभिन्न माध्यमों में ये काम करते थे। यानी कि आप लोग देख सकते हैं कि इन्होंने चित्रकला में भी काम किया है, छापा कला में भी काम किया है, ड्राफ्ट्समैन यानी कि रेखांकन में भी इन्होंने काम किया है, पेन, स्याही, पेंसिल, इन्होंने इन सब का भी यूज़ करा है। इसके अलावा इन्होंने नक्काशी में काम किया है, गौचे हैं, पेस्टल में भी काम किया है, मूर्ति कला है तो मूर्ति कला में आप लोग देख सकते हैं ग्लास पेंटिंग सहित माध्यम विभिन्न माध्यम में इन्होंने काम किया है, यानी कि ब्रॉन्ज माध्यम में भी इन्होंने काम किया है, धातुओं में भी काम किया है। यहाँ पर इनकी पिक्चर्स देखते हैं, लेकिन ये प्रमुख रूप से या बस आपको याद रखना है प्रमुख रूप से किस लिए जाने जाते हैं, छापाकार के लिए जाने जाते हैं के लक्ष्मण गौड़। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इनकी जो शिक्षा है, शिक्षा तो सभी कलाकारों की जरूर याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। इनकी जो कला शिक्षा है college of fine arts and architecture, क्योंकि ये हैदराबाद की है तो हैदराबाद से इन्होंने इनकी कला की शिक्षा प्राप्त करी है। लेकिन इन्होंने जो ग्राफिक की शिक्षा प्राप्त करी है वो कहाँ से प्राप्त करी है, ग्राफिक की शिक्षा, यानी कि क्योंकि छापाकार तो है ही, तो ग्राफिक की शिक्षा इन्होंने एमएस विश्वविद्यालय से बड़ौदा से, मतलब बड़ौदा से इन्होंने शिक्षा प्राप्त करी है। अब हम देखते हैं इन्होंने जो भित्ति चित्रण की, तो मतलब भित्ति चित्रण में भी काम किया है इन्होंने। तो कला लक्ष्मण गौड़ है, इन्होंने बड़ौदा विश्वविद्यालय से यहाँ पर केजी सुब्रमण्यम के यहाँ पे निर्देशन में इन्होंने शिक्षा प्राप्त करी है। और केजी सुब्रमण्यम में जब शिक्षा ये प्राप्त कर रहे थे उसी के टाइम में इन्होंने छापा कला का भी अध्ययन किया था। इसी टाइम में जब ये भित्ति चित्रण का इन्होंने अध्ययन किया था, इसी टाइम में ही उन्होंने किसमें काम किया था, छापा कला में इन्होंने काम किया था। और इनकी उस टाइम में प्रसिद्धि भी हो गई थी। जब ये अपना अध्ययन कर रहे थे, जब उन्होंने वर्क किया था, उसी टाइम में ये फेमस भी हो गए थे। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे लक्ष्मा गौड़। लक्ष्मा गौड़ का यहाँ पे बचपन से यहाँ पर गांव में बीता जाने से जिससे वह आंध्र प्रदेश के ग्रामीण जीवन इन्हें हमेशा प्रभावित करता है। ये मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि ज़्यादातर जो है के लक्ष्मण गौड़ यहाँ पर इन्होंने लक्ष्मण गौड़ का जो बचपन है उन्होंने गांव में ही बीता था और ये आंध्र प्रदेश के ग्रामीण जीवन से इन्होंने हमेशा प्रभावित किया है। और यहाँ पर इनके पिक्चर्स में भी आपको देखने को मिल जाता है के लक्ष्मण गौड़ की यहाँ पर पिक्चर्स में देखने को मिल जाता है।
अब हम बात करते हैं यहाँ पर कि इनके चित्रों में, यानी कि इनकी कलाओं में यहाँ पे ग्रामीण चित्रों और यहाँ पे इरोटिक यानी कि कामुक जो कल्पना की शक्ति का बहुत प्रभावशील मेल मिलता है। किसकी? के लक्ष्मा गौड़ की। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इन्होंने तांत्रिक विषय यानी कि तांत्रिक विषय पर इन्होंने अनेक छापा तैयार करे हैं। किसने? के लक्ष्मा गौड़ में इन्होंने तांत्रिक जो विषय पर इन्होंने अनेक छापा तैयार करे हैं। ये भी आपका पॉइंट है, वो है, आप लोग याद रखिएगा। देखो यहाँ पर जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वो इनके विषय सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ये आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनकी विशेषताएं सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, विशेषताओं पर ज़्यादातर आपको ध्यान देना है। बाकी जो इंपॉर्टेंट पिक्चर्स होती हैं, इंपॉर्टेंट पेंटिंग होती है, यहाँ पर कोई भी इंपॉर्टेंट आपका स्कल्पचर होता है उसको आपको बता देती हूँ, तो आप लोग उसको ज़रूर याद रखिएगा। अब हम देखते हैं यहाँ पे इनके पुरस्कार। आपका मतलब जितना बताया था वो सब फिनिश हो गया है। अब हम देखते हैं इनके जो पुरस्कार हैं, तो बताइएगा यहाँ पर है। तो आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पर जो के लक्ष्मण गौड़ को इन्होंने को पद्मश्री पुरस्कार मिला है और कब मिला है? 2016 में इनको पुरस्कार से सम्मानित किया गया है के लक्ष्मण गौड़ को। अब हम बात करते हैं यहाँ पर प्रमुख चित्र। तो प्रमुख चित्र कौन सा है? यहाँ पे मैन वुमेन एंड ट्री, यानी कि आदमी औरत और पेड़, जो मैंने आपको फर्स्ट टाइम में अभी जब स्टार्ट किया था तो मैंने आपको पिक्चर्स दिखाई थी, एक बार मैं और भी दिखा दूंगी, बाकी इनके पिक्चर्स के बारे में पढ़िएगा। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर जो इनका एचिंग और एक्वाटिन में बना है और ये एन जी एम ए में है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये वाली पिक्चर, आप लोग जरूर याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में ये वाली पूछ ली जाती है, तो आप लोग इसको जरूर याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे वुमेन एंड इंटीरियर्स। तो यहाँ पे वुमेन एंड इंटीरियर्स है, ये आपका ग्वाश में बना है, वुमेन विद फ्लावर है, वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर इसको याद रखिएगा। लेडी विद फ्लावर है। निजामपुर है, निजामपुर पे यहाँ पर इन्होंने सीरीज बनाई है, अभी आपको पिक्चर दिखा देते हैं कि कैसे बनाई है, यहाँ पर उसको भी आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। फैमिली है, फैमिली भी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, नेक्स्ट पॉइंट है यहाँ पर गणेश है। गणेश के अलावा यहाँ पे इन्होंने दुर्गा पर बनाया है, लक्ष्मी पर भी बनाया है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, कृष्ण पर भी बनाया है। यहाँ पे जब गणेश है तो बहुत सारी देवी देवताओं पर भी इन्होंने चित्र बनाए हैं। Lady looking in a mirror, lady looking in a mirror है, वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको भी देखिएगा। Half human half animal, half human है और यहाँ पर हाफ एनिमल भी है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाली went women with trees above जो है यहाँ पर वैन विद ट्रीज अबव है, ये आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर वैन वुमेन विद ट्रीज जो है यहाँ पर अबव जो है ये भी आपकी इंपॉर्टेंट है, इसको भी याद रखिएगा। पेन पेनाइज एंड जो है पेनिस एंड वुमेन है, इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे सिरामिक सीरीज, सिरामिक सीरीज है, वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। फिगर्स विद अ गॉड, ये भी आपकी पिक्चर्स यहाँ पर है, आप लोग को दिखा देते हैं, ये जो आपको बता ही दी है। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पर इनकी पिक्चर्स। यहाँ पर आप लोग चलिए तो यहाँ पर उसी तरीके से बढ़ते हैं, यहाँ पे जो पढ़ाने का है उसी तरीके से बढ़ते हैं, यहाँ पे नीचे से बढ़ते हैं। देखो यहाँ पे जो पिक्चर्स हैं आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। देखो ये वाली पिक्चर आपको दिखा दिखी होगी, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताई थी ये वाली पिक्चर्स, आप लोग ध्यान से देख रहे होंगे ये वाली पिक्चर। तो यहाँ पर पिक्चर है, ये वाली जो पिक्चर आप लोग देख रहे हैं, तो यहाँ पर एक पेड़ दिख रहा है, एक आदमी है, यहाँ पे टू वुमेन्स हैं। तो यहाँ पे जो है आप लोग देख सकते हैं, तो ये है यहाँ पे वुमेन है, टू वुमेन। तो बात करते हैं यहाँ पर जो है ये कौन सी है, आदमी, औरत और पेड़। कौन सा है, आदमी, औरत और पेड़। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में ये वाला आता है, तो उसको आप लोग ज़रूर पढ़िएगा, अच्छे से याद रखिएगा, अधिकतर पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाली पिक्चर। अब हम इनके बारे में बात करते हैं, ये जो बना है किसमें बना है बताइएगा। जो स्टूडेंट एकदम स्टार्टिंग से इन्होंने ज्वाइन किया है वो लोग बताइएगा कि किसमें बना है। तो यहाँ पर आपको पता है ना, ये बना है एचिंग और एक्वाटिंट में बना है। किसमें, एचिंग एंड एक्वाटिंट में बना है। हो सकता है कि माध्यम पूछ ले, हो सकता है कि यहाँ पर कौन संग्रहालय में है, तो बता देते हैं एन जी एम ए में है ये वाला, ये आप लोग इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर जो है, यहाँ पर जो वह है गर्ल विद गोट है, या फिर बोल सकते हैं फिगर एंड गोट है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो 1996 में ये बना हुआ है, आप लोग ये पिक्चर देख सकते हैं। यहाँ पर गोट तो बड़ी क्यूट सी है, है ना। चलिए तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये है, आप लोग देख सकते हैं गर्ल विद गोट। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो 1996 में ये बना हुआ है, जो किसमें बना है आपका, किसमें है, पेंटेड, पेंटेड है, ये चीज़ आप देख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे निज़ामपुर। तो निज़ामपुर पर आपका मैंने बताया ही था कि निज़ामपुर पर यहाँ पर इन्होंने सीरीज़ बनाई है। क्या बनाई है, सीरीज़ बनाई है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं निज़ामपुर की सीरीज़ भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ज़रूर देखिएगा। तो यहाँ पर ये चीज़ हो गया है। अब हम क्या बात करते हैं यहाँ पर जो है इनकी और भी पिक्चर्स हैं, इनको और भी पिक्चर्स के बारे में अभी आपको बता देंगे। तो पहले ये निज़ामपुर का यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये जो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये पिक्चर्स, ये भी आपका उसमें बनाया है, एचिंग में ही बनाया है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एच एचिंग में बनाया है, यानी कि अम्लांकन पे ये पिक्चर्स बनाई है, प्रिंट द्वारा तैयार करा गया है, यानी कि छापा लिया है। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे एक्रेलिक ऑन कैनवास, यानी कि एक्रेलिक में भी इन्होंने काम किया है। यहाँ पर आप गणेश की पिक्चर देख सकते हैं, ये ये वाली जो एक्रेलिक ऑन कैनवास में है। बाकी हम देखते हैं यहाँ पे गॉडेस लक्ष्मी, तो गॉडेस लक्ष्मी है, ये भी आपका एक्रेलिक ऑन कैनवास में बना है। ये आप लोग यहाँ पर ये वाली पिक्चर्स भी देख सकते हैं गॉडेस लक्ष्मी का। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर between man between the rocks, man between the rocks है, यहाँ पे ये बना है 1968 में ये बना है। पिक्चर्स देख लेते हैं, यहाँ पे मैन बिटवीन द रॉक्स है, यहाँ पर ये है आप ये पिक्चर, ये भी प्रिंट में, प्रिंटिंग में ही है, ये भी आपका है प्रिंट में है, ये भी एचिंग में ही होगा। तो बात करते हैं यहाँ पे etching on paper, etching on paper है, देखो यहाँ पर देख के ही लग जाता है, जब प्रिंट लिया जाता है यहाँ पर तो देख के ही पता लग जाता है कि हाँ ये पिक्चर एचिंग में ही होगा, क्योंकि प्रिंट है, प्रिंटिंग आपका कोई कलर तो आएगा नहीं, प्रिंट आपका जो होगा ब्लैक एंड वाइट में ही आएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मैन एंड वुमेन है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैन एंड वुमेन, ये है आपका, ये वाला भी, इसको भी आप लोग तैयार करिएगा। बाकी नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर जो है देवी, देवी है वेरी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, इसको भी देखिएगा। देवी तो बहुत सारे कलाकारों ने बनाई है, बहुत सारे कलाकारों ने बनाई है देवी का। तो आप लोग देख सकते हैं ये आपका ऑयल ऑन कैनवास, मतलब एक्रेलिक में भी यूज़ करा है, कैनवास में वो सॉरी ऑयल कलर में भी यूज़ करा है, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एचिंग में भी यूज़ करा है, एक्वाटिंट में भी काम किया है। सबसे ज़्यादा इन्होंने एचिंग में काम किया है, सबसे ज़्यादा एचिंग में काम किया है ये आपको, क्योंकि ये छापाकार हैं, छापा के रूप, छापाकार के रूप में ज़्यादा अधिक प्रसिद्ध हैं, तो आप लोग उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिएगा। तो ब्लैक एंड वाइट है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे एचिंग है जो एनिमल्स बना है यहाँ पर देखो है landscape with figures and animals, जो एनिमल्स हैं यहाँ पे 1975 में बनाया है, यहाँ पर एचिंग में बनाया है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाली पिक्चर, यहाँ पर आप लोग इसको देखिएगा, ये वाली पिक्चर जो आपको बताई है, आप लोग पिक्चर्स देख रहे होंगे, सभी लोग को दिखाई दे रही होगी। ये जो बनाई है यहाँ पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे landscape with figure and animals, landscape with sorry with figure and animals है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाली पिक्चर। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे दुर्गा है जो आपका एक्रेलिक ऑन कैनवास में ये बना हुआ है, ये आप लोग पिक्चर देख सकते हैं ये दुर्गा का। तो आप लोगों ने देखा होगा दुर्गा का देख लिया, गणेश का देख लिया और मैन वुमेन एंड ट्री का देख लिया है। ये चीज़ आप लोग याद रखिएगा। बाकी निज़ामपुर सीरीज़ है उसका भी आप लोगों ने देख लिया होगा। देखो ये निज़ामपुर का 5 नंबर का है जो 1975 में बना है, ये भी आपका एचिंग में बना है, वही वाला है, ये जो पिक्चर है इसी का ही पार्ट है ये वाला, जो landscape with figure and animals है, यही है निज़ामपुर का ये जो पार्ट है यहाँ पर फिफ्थ नंबर का ये है। अब तो ये तो चीज़ मैंने आपको बता ही दिया है, पूरी पिक्चर्स आपको दिखाई दी है। तो बाकी आप लोग बस इतने ही से छोटा सा था, बस आपका लास्ट में थोड़ा सा ओरल ले लेते हैं कि ताकि जो कल वाल भी कराया था उसका भी ओरल ले लेते हैं कि ताकि आपको अच्छे से समझ में आए। तो बताइएगा, सबसे पहले आपको पूछने जा रही हूँ मैं यहाँ पर के लक्ष्मण गौड़ को पद्मश्री पुरस्कार कब मिला है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, बताइएगा। तो यहाँ पर के लक्ष्मण गौड़ को यहाँ पर पद्मश्री पुरस्कार कब मिला है आप लोग को ये बताना है। तो जल्दी से फटाफट आंसर बताइएगा, बताइएगा। और यहाँ पर दूसरी चीज़ आपको बताना है, यहाँ पे पहले ये वाला बताइएगा, सभी स्टूडेंट आंसर बताइएगा, के लक्ष्मण गौड़ को यहाँ पे पद्मश्री पुरस्कार मिला है तो वो कब मिला है? तो सभी जानते हैं यहाँ पे कब मिला है, 2016 में मिला है। ये आपको पॉइंट याद रखना है। बाकी दूसरा पॉइंट याद रखना है कि आपको ये जो पिक्चर दिखाई गई है यहाँ पर, ये जो पिक्चर दिखाई है इस पिक्चर का नाम बताइएगा और साथ-साथ में बताना है कि यहाँ पर ये पिक्चर है कौन से माध्यम में बनाई है, बताइएगा कौन से माध्यम में ये बनाई है, आपको बताना है कौन सा मीडियम यूज़ करा है, तो बताइएगा। तो यहाँ पर बता देते हैं ये हो जाएगा आपका एचिंग में हो जाएगा, किसमें हो जाएगा, एचिंग में हो जाएगा। आपको ये भी अच्छे से याद रखिएगा, क्लियर। अब हम बात करते हैं यहाँ पर ये भी बता देते हैं कि यहाँ पर इन्होंने आप लोग बताइएगा यहाँ पर इन्होंने ग्राफिक की जो कला शिक्षा कहाँ से ली है, बताइएगा। के लक्ष्मा गौड़ ने यहाँ पे ग्राफिक की शिक्षा कहाँ से ली है। इवन बताइएगा इन्होंने भित्ति चित्रण की भी शिक्षा कहाँ से ली है, बताइएगा। बताइएगा यहाँ पर है भित्ति चित्रण और ग्राफिक का चित्रण की जो इन्होंने मतलब जो लिया है वो कहाँ से लिया है। तो सभी को जानते हैं यहाँ पर कहाँ से लिया है, तो बिल्कुल आपका हो जाएगा एमएस विश्वविद्यालय। और एमएस विश्वविद्यालय से दोनों से लिया है, ग्राफिक से लिया है, भित्ति चित्रण से भी लिया है। यानी कि कहने का मतलब ये है कि भित्ति चित्रण का जब ये काम कर रहे थे, अध्ययन कर रहे थे, उसी टाइम में इन्होंने ग्राफिक का अध्ययन करा था। और कब ये और किसके निर्देशन में इन्होंने भित्ति चित्रण का काम किया है, तो के जी सुब्रमण्यम के निर्देशन में इन्होंने काम किया है, ये आपको याद रखना है। बाकी अब बात करते हैं यहाँ पर कि इनका जो विषय है, इनका विषय यहाँ पे तांत्रिक विषय पर इन्होंने छापा भी बनाए हैं। किसने? के लक्ष्मण गौड़ ने तांत्रिक विषय पर भी इन्होंने छापा बनाए हैं, या भी आप लोग बता सकते हैं। यानी कि आप लोग बता सकते हैं कि ये तांत्रिकवादी कलाकार हैं, तांत्रिक में काम किया है तो तांत्रिकवादी हो जाएंगे, तो ये चीज़ भी आप लोग को याद करना है। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर इनका जो मतलब वो बनाया है यहाँ पे आप लोग को, चलो कल वाला भी पूछेंगे साथ में, इनकी रंग योजना कैसी थी आपको बताना है। इनकी रंग योजना कैसी है बताइएगा। तो सभी लोग को पता है इनकी रंग योजना कैसी हो जाएगी, तो बिल्कुल है यहाँ पर एक रंगीय हो जाएगी। कौन सी हो जाएगी? एक रंगीय हो जाएगी, यानी कि कहने का मतलब है मोनोक्रोम हो जाएगी। कैसी हो जाएगी? मोनोक्रोम। और चलिए तो बताइएगा इनका जन्म कब हुआ है, का जन्म कब हुआ है, अभी इनकी डेथ नहीं हुई है, ये मत सोचिएगा। तो यहाँ पर ये है तो इंपॉर्टेंट है, आपके समकालीन छापाकार हैं तो इसको याद रखिएगा। तो इनका जन्म है यहाँ पे 1940 में हुआ है, इनका जन्म हुआ है, और वो भी कहाँ पर? निज़ामपुर। कहाँ हुआ है? निज़ामपुर में हुआ है, हैदराबाद में हुआ है, जो कहाँ? हैदराबाद में। और ये जो वर्तमान में कहाँ पड़ता है? अब वर्तमान में कहाँ पड़ता है? तेलंगाना में पड़ता है। ये चीज़ आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। आपको इनको प्रसिद्धि के रूप में और बस याद रखना है बस, बाकी तो आपको पता ही है कि यहाँ पे छापाकार के रूप में इनको प्रमुख रूप से तो छापाकार के रूप में जाने जाते हैं। बाकी ये छापाकार के साथ साथ ये एक ड्राफ्ट्समैन भी थे, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। बाकी हम नेक्स्ट अब कल के बारे में थोड़ा सा पूछ लेते हैं, कल भी देखो मैंने कराया था। तो यहाँ पे सबसे पहले बताइएगा पद्मश्री पुरस्कार कब मिला है लक्ष्मण पै को? लक्ष्मण पै पूछा है, के लक्ष्मण गौड़ नहीं पूछा है। बताइएगा पद्मश्री पुरस्कार कब मिला है, बताइएगा सभी स्टूडेंट, बताइएगा पद्मश्री पुरस्कार कब मिला है लक्ष्मण पै को। इतनी जल्दी बहुत जल्दी भूल जाते हैं ना सारे स्टूडेंट, भूल जाते हैं, है ना। चलिए तो बताइएगा लक्ष्मण पै को यहाँ पे पद्मश्री पुरस्कार कब मिला है, तो कब मिला है बताइएगा। और इवन बताइएगा यहाँ पे पद्म भूषण कब मिला है। आप लोगों ने पढ़ा भी होगा, सब लोग को याद भी होगा, याद रखिएगा इनके जो पद्म भूषण है, पद्मश्री है, सब याद रखिएगा। तो पद्मश्री कब मिला है, तो बिल्कुल यहाँ पे 1985 में मिला है इनको पद्मश्री पुरस्कार। और पद्म भूषण कब मिला है, 2018।
तो 2018 में इनको पद्म भूषण, वो सॉरी हाँ पद्म भूषण ही मिला है, पद्म भूषण 2018। और किसकी बात कर रहे हैं? लक्ष्मण पै की बात करने हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा सभी लोग, बाकी तो आपको बस यही चीज़ पूछना था, बस यही दो चीज़ें ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं यहाँ पर जो है पुरस्कार आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। बाकी तो मैंने पद्मश्री वाले करवा ही दिए हैं, आपका और भी कराने हैं वो भी आपको करा दिया जाएगा। बाकी आप लोग तैयारी करते रहिएगा, बाकी पूरी तैयारी मैंने आपको करवा दी है, पूरी तैयारी नहीं करवाई, अभी थोड़ी सी बाकी है, को पूरा तैयार कराना है कि एक भी क्वेश्चन आपका एग्जाम से बाहर ना जाए। तो यहाँ पर बिल्कुल बस जुड़े रहिएगा और अपनी क्लास करिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, बस यही कहना है और क्या ही कहना है। बाकी जाते जाते गुरु दक्षिणा <laughs> चलिए लाइक करिएगा और कमेंट करिएगा, टाइम मिले तो, तो बिल्कुल दोनों है, दोनों काम ज़रूर करिएगा आप लोग। बाकी आपकी क्लास यहीं फिनिश करते हैं, फिर मिलते हैं next day. Okay, thank you everyone, okay thank you.